हाय फ्रेंड्स, मैं हूं aartibhatia और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं एक बहुत ही सिंपल मेथड मैनिफेस्टेशन का थ्रू एंजल्स नंबर। दोस्तों, एंजल नंबर्स वो हैं जो एक नंबर है, जो नंबर की फॉर्म में जब यूनिवर्स हमसे बात करते हैं तो ये एक ब्रिज है जो हमारे और यूनिवर्सल एनर्जीज के बीच में है। इन नंबर्स के थ्रू एक ब्रिज बनता है। वो ब्रिज जो है, जब हम अपनी कोई भी बात बोलनी है, अगर हम नंबर्स के थ्रू यूनिवर्स को बोलेंगे तो हमारे जो मैसेजेस आएंगे या हमें कुछ ना कुछ या तो सीधा ही मैनिफेस्टेशन होगी हमारे विशेस की क्रिएटिविटी के साथ। और ये तो ऐसा नंबर है जिसे मैं बताने वाली हूँ अभी आपको, और उसके बारे में भी आपको जानकर बहुत ही अच्छा लगने वाला है, क्योंकि फ्रेंड्स ये वो नंबर है जिससे आप ना केवल अपने लिए पर अपने आसपास भी लाइफ को बहुत इजी कर सकते हैं, बहुत डिवाइन कर सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। तो दोस्तों, जानते हैं ये नंबर के बारे में। ये नंबर है 1176। बहुत कम बोला गया है इस नंबर के बारे में, क्योंकि ये एक ऐसा सीक्रेट नंबर है कि जिससे आप अपने दिल की हर एक विश को पूरी कर सकते हैं। मैनिफेस्टेशन का एक सीधा सा नंबर। देखिए, इस नंबर में बहुत ज़बरदस्त बात है। इसे पहले यूज़ कैसे करना है वो सीखते हैं। इसे यूज़ करने के लिए सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि ये नंबर है क्या। 1176 एक पावर हाउस है, एक डिवाइन ब्रिज है जो हमारे और यूनिवर्सल एनर्जीज के बीच में है। अब हमें हमारे मन में कोई भी विश है, हम उस विश को फुलफिल कर सकते हैं। अगर ये नंबर आपको दिख रहा है तो इससे तो अच्छी कोई बात ही नहीं है, तो, तो आपको एंजल्स ही बताना चाहते हैं कि आपकी विशेस जो है वो फुलफिल होने वाली है, आपके अंदर पॉजिटिव एनर्जी है और आप क्रिएटिव पाथ पर जा रहे हैं, एक पॉजिटिव पाथ की तरफ जा रहे हैं। अगर आपको ऐसा नहीं लग रहा और ये नंबर नहीं दिख रहा, आप इस वीडियो तक पहुंचे ही इस वजह से हैं क्योंकि ये नंबर एंजल्स के थ्रू आपकी लाइफ में अब डिवाइन मिरेकल्स करने वाला है। ये नंबर इतना डिवाइन है, इतनी एनर्जी से फुलफिल्ड है, इस नंबर से आप अपनी हर विश को फुलफिल कर सकते हैं। मैंने इसे खुद से आजमाया, बहुत लोगों को दिया है। ये नंबर बहुत ज़बरदस्त नंबर है 1176। इसे यूज़ करने पहले सीखते हैं। यूज़ करने का सबसे फर्स्ट मेथड है कि आप अपने लेफ्ट बॉडी पार्ट पर, कहीं पर भी आप लेफ्ट बॉडी पार्ट पर लिख सकते हैं 1176 ऑरेंज कलर के पेन से। जिस तरह की हम स्विच नंबर्स को लिखते हैं, स्विच वर्ड्स या स्विच नंबर्स को लिखते हैं और उसके चारों तरफ सर्कल लगाते हैं, हमें 1176 लिख के उसके चारों तरफ सर्कल लगाना है, बट एक ऑरेंज पेन से। देखिए, मज़ेदार बात यह है कि जब मैंने ये सोचा कि मैंने ये वीडियो बनाना है 1176 नंबर के ऊपर, तो मैं कोई और कलर के कपड़े डालने लगी, बट अपने आप ही मेरे सामने ये ऑरेंज कलर के कपड़े आए और मुझे ऐसे लगा कि जैसे डिवाइन मैसेज है, क्योंकि ये नंबर क्रिएटिविटी का नंबर है, ये नंबर मैजिक का नंबर है, ये नंबर मिरेकल का नंबर है, ये नंबर मैनिफेस्टेशन का नंबर है और ऑरेंज से डायरेक्टली कनेक्टेड है, इसीलिए इस नंबर को ऑरेंज कलर के पेन से ही लिखा जाता है। नंबर वन। नंबर टू, हम किसी भी वाइट प्लेन पेपर पर ऑरेंज कलर के पेन से एक प्रॉपर सर्कल बनाकर उसके अंदर 1176 लिख सकते हैं। उसके ऊपर आप कोई भी बॉटल रख सकते हैं। अगर आप ऑरेंज कलर की कोई बॉटल ले आए और उसके अंदर पानी डालें, उस पेपर के ऊपर आप एग्जैक्टली उस पेपर के ऊपर आप बॉटल को रख सकते हैं और फिर उस बॉटल का पानी आप दिन में कई बार पी सकते हैं। अगर एक भी बार पी लिया तो दोबारा भी वो बॉटल को आप भरकर रख सकते हैं। तो ये एक हिसाब से एनर्जाइज्ड होते रहेंगे आप, बार बार अपने विश के लिए आप फोकस्ड रहेंगे, अपने विश के लिए आप काम करेंगे, अपने विश के लिए आप डिविनिटी को बोलते रहेंगे। अगर आप कॉफी पीते हैं तो उस मग के ऊपर आप 1176 एनसर्कल करके लिख सकते हैं। अगर आप बार बार मिरर देखने के शौकीन हैं, जैसे कि मैं फोन देखने की शौकीन हूँ, तो आप अपने 1176 जो है वो आप अपने मिरर पर लिख सकते हैं सर्कल करके। ऑरेंज कलर के पेन से आप अपने मोबाइल पर भी 1176 लिख सकते हैं। और सबसे मजेदार बात दोस्तों, आप इसे 10 मिनट मॉर्निंग में और 10 मिनट इवनिंग में भी आप इसे रिसाइट कर सकते हैं। कितना सिंपल है, 1176, 1176, 1176। और ऐसे फील करना है कि जो विश हम सोच रहे हैं, जिसकी मैनिफेस्टेशन को सोच रहे हैं, वो ऑलरेडी हो चुकी है। मैं सिंपल सी बात बताती हूँ, अगर आपको लगता है कि आपकी मैरिज का टाइम है और मैरिज होने वाली है या मैरिज होनी कि आपके मन में मैनिफेस्टेशन है, तो आप ये सोच सकते हैं कि I am living with a partner who is just knows my worth and who is very gentle and caring and loving and very very generous also, और एक बहुत अच्छे लेवल पर, एक बहुत अच्छी पोजीशन पर है। तो आप ये सोचिए कि मैं ऑलरेडी ऐसे बंदे के साथ वेडेड हूँ, तो कितनी खुशी की बात है। और आपको वो वाइब्स भी आ जाएंगी। और साथ साथ आप 10 मिनट मॉर्निंग में और 10 मिनट इवनिंग में 1176, 1176 कर सकते हैं, रिसाइट कर सकते हैं, चैट कर सकते हैं। नंबर में डिविनिटी कहाँ से आई, देखिए। एक बात मुझे याद आई है फ्रेंड्स, प्लीज़ आप बुरा मत मानिएगा, पर प्लीज़ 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 मेरे वीडियोस को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मेरे दिमाग से निकल गया था पहले कहना, और अगर मैं एंड में नहीं कहती तो प्लीज़ आप याद रखिएगा। चलिए अब बात करते हैं कि 1176 में इतनी डिविनिटी, इतना डिवाइन नंबर कैसे है, क्योंकि ये नंबर में, इस नंबर में दो बार वन है। आप वन नंबर के सिग्निफिकेंस सुनिए, वन नंबर में इंडिविजुअलिटी है, एक कॉन्फिडेंस है, सेल्फ रिलायंस है, क्रिएटिविटी है, मोटिवेशन है, ओरिजिनलिटी है, पावर है, ग्रोथ है, न्यू बिगनिंग्स है। वन नंबर तो वैसे ही full of so many ambition है, सक्सेस है, अचीवमेंट है। वन नंबर इतना डिवाइन नंबर है। अब इस नंबर को आप डबल कर दीजिए, मतलब इसकी पावर दो बार, one and one, two one, तो कितनी बढ़िया पावर हो गई। अच्छा, अब दूसरी बात करते हैं हम, इसमें एक नंबर है सेवन। सेवन नंबर स्पिरिचुअलिटी का नंबर है, नॉलेज का नंबर है, विजडम का नंबर है, परसर्वेंस का नंबर है, डिटर्मिनेशन का नंबर है, फिर फेथ का नंबर है। स्पिरिचुअलिटी में फेथ, फेथ कितना स्ट्रांग हो गया ना।
रिफ्लेक्शन है, हम अपने बारे में रिफ्लेक्ट कर रहे हैं, टीच कर रहे हैं, सीख रहे हैं, बैलेंस है, स्पिरिचुअलिटी, कितना जबरदस्त इंटेलेक्चुअल विजडमफुल नंबर है। साइकिक एबिलिटीज और एनालिसिस का नंबर है सेवन, तो कितना अच्छी बात है। अब आ गया सिक्स। अब सिक्स क्या है? हैप्पीनेस का, सबके साथ मिलकर रहने का, अपने आसपास खुशी का, अपने आसपास एंजॉयमेंट का। जनरली अगर सोचा जाए तो सिक्स नंबर वीनस का है, इंडिपेंडेंस देता है, मनी देता है, कोई लव देता है, डोमेस्टिसिटी देता है, प्यार। अगर आपके पास पैसा भी आ रहा है, मान लो आप मैनिफेस्ट कर रहे हो पैसा, पैसा भी आ रहा है तो वो प्यार के साथ आ रहा है, तो कितना अच्छी बात है ना। ऐसे सेल्फलेसनेस देता है सिक्स नंबर, ट्रस्टवर्दीनेस देता है कि आप वर्दी हैं ट्रस्ट के, आपके अंदर ऑनेस्टी है, आपके अंदर सीरियसनेस है, आपके अंदर अवेलेबिलिटी है, आपके पास टाइम है, आप बात करते हैं, आप रिस्पॉन्सिबल हैं। कितना जबरदस्त नंबर है। कॉम्बिनेशन देखिए वन वन सेवन सिक्स, डिविनिटी का जबरदस्त नंबर, हार्मोनिक बैलेंस का जबरदस्त नंबर, कितनी बढ़िया बात है। वन की सिग्निफिकेंस ही डबल हो गई, सेवन फिर सिक्स। और अगर हम इसे टोटल करें, न्यूमरोलॉजी पर भी आ जाएं, जैसे कि आप सबको पता है कि मुझे न्यूमरोलॉजी का बहुत बहुत बहुत, अम, ना केवल ये मेरी एक लर्निंग है, पर मैं, मैं तो अब ऐसे ही सोचती हूँ कि I worship it, I worship the numbers, I worship the power of the numbers, जो मैंने बहुत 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 दिल से देखी है। अ, कभी बहुत टाइम हो चुका है कि मुझे किसी ने बोला था universe speaks in numbers, and actually I have seen that universe actually speaks in numbers. जब आपको भी ये फील होने लग जाएगा तो वो नंबर्स पॉपअप होंगे, वो नंबर्स आपको डिविनिटी दिखाएंगे, वो क्रिएटिविटी दिखाएंगे, बैलेंस दिखाएंगे, मैनिफेस्टेशन दिखाएंगे, मिरेकल्स दिखाएंगे, and you will be so fantastic. Life will be easier, life will be happier, life will be lovable. More, more, more will be given to you because life is full of abundance, universe is full of abundance. So this is a creative number 1176. अगर हम इसे टोटल भी करें, 1, 1, 7 and 6 को टोटल करें तो 9 and 6 15, which again comes to 6, which is again a beautiful number, Venus number, miracle number, universal number, number of connectivity, number of love, romance, happiness, success. So this is a number which is full of creativity. This is a number which is full of manifestation. So you can manifest anything. I've already told you, मैंने आपको बताया है कि इस नंबर में से आप कैसे, अ, इसे यूज कैसे करना है, इस नंबर के इंपॉर्टेंस एंड सिग्निफिकेंस बताइए। प्लीज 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 इसे यूज कीजिए और कमेंट बॉक्स में लेफ्ट बॉडी पार्ट पर इसे लिखकर अपने दिल की इच्छा पूरा करिए। कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा कि इस नंबर ने आपको कितने मिरेकल्स सिखाए, कितनी खुशी से आप इस नंबर को यूज कर रहे हैं।
और मेरी इस एंजल नंबर की सीरीज में इस मंथ के लिए आप कनेक्टेड रहिएगा। डिफरेंट डिफरेंट नंबर्स के बारे में जानने के लिए, डिफरेंट डिफरेंट मैनिफेस्टेशन के लिए, डिफरेंट डिफरेंट आपकी विशेस के फुलफिलमेंट के लिए, डिफरेंट ड्रीम्स के लिए, डिफरेंट नंबर्स के लिए please stay connected. Thank you so much friends. Please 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 do subscribe to my channel and share the videos. Thank you so much. Thank you.